चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, क्योंकि यूनिक वीडियोस की लिस्ट पड़ी है। और हाँ, इस वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर करना और आपके अगर कुछ सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछ लेना।
तो दोस्तों एक और संडे आ गया है और हम फिर एक और बार आ गए हैं Q and A वाले वीडियो को लेकर। जो लोग पहली बार आए हैं उनको बता दें कि Q and A वाली वीडियो में दृष्टिबाधित लोगों के लिए, blind लोगों के लिए Technology से जुड़े हुए सवाल होते हैं और उन सवालों के जवाब देने की कोशिश हम करते हैं। अगर आपके मन में भी Technology से जुड़ा हुआ कोई सवाल हो या Technology से जुड़ी हुई कोई समस्या हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में जाइए, अपना नाम और अपना सवाल पूछिए। कोशिश करेंगे हम आने वाले संडे में आपके सवाल का जवाब दे पाए। काफ़ी सारे सवालों के जवाब दिए गए हैं आज की इस वीडियो में, और आज की इस वीडियो में वीडियोज़ की रिकमेंडेशन भी बहुत सारी आई है। जिन लोगों ने वीडियोस के लिए रिकमेंड किया है, जिन लोगों ने कहा है कि इन टॉपिक्स पर वीडियो बनाए, तो ज़रूर आने वाले कमिंग वीक्स में आपको उन वीडियोस पर, उन टॉपिक्स पर वीडियोस हमारे चैनल पे देखने के लिए मिल जाएगी। आप ज़रूर चैनल पे बने रहें। तो और आज की इस वीडियो में हमने इस वीडियो के बारे में कुछ एंड में कुछ बातें भी की है, तो एंड तक वीडियो को ज़रूर देखें। और हाँ, आज की इस वीडियो में थोड़ा सा मतलब, मतलब एनर्जी लेवल कम है, सेहत सही नहीं है, आवाज़ भी सही नहीं है, तो आप लोग वॉइस पर ध्यान ना दें, कंटेंट पर ध्यान दें। वीडियो आप लोगों के लिए बनानी होती है, इसलिए कभी भी आ, मतलब हम हमारी वॉइस के बारे में नहीं सोचते वॉइस कैसी निकलती है, लेकिन चाहे जैसी निकलती हो आप लोगों के लिए कंटेंट लेकर आना है रोज़, इसीलिए तो वॉइस पर ध्यान ना दें, कंटेंट पर ध्यान दें। और आप लोगों से यही रिक्वेस्ट रहेगी कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक आप लोगों को शेयर करना है। हफ्ते में रोज़ वीडियोज़ आती है, डेली हम लोग वीडियो बनाते हैं, लेकिन इस वीडियो को सबसे ज़्यादा मेहनत लगती है। सवालों को पढ़ना, उनके जवाब नहीं आते हो तो उनके जवाब ढूंढना, बहुत सारी चीज़ें हो जाती है, फिर वीडियो रिकॉर्ड करना। तो इस वीडियो को सभी के साथ ज़रूर शेयर करें। सबसे पहला सवाल है आशुतोष जी का। ये कहते हैं कि TalkBack 15 में नई समस्या क्या है? नई समस्या तो नहीं नोटिस में आई कोई भी, लेकिन इम्प्रूवमेंट भी नहीं है, लेकिन हाँ नए फीचर्स ज़रूरी है, तो आप ज़रूर उसका यूज़ कर सकते हैं अपडेट्स आपको मिल जाने के बाद। और सैमसंग में भी डेफिनेटली अपडेट आएगा, लेकिन फिलहाल नई समस्या तो कोई एड ऑन नहीं हुई है, लेकिन हाँ पुरानी समस्याओं पर समाधान भी नहीं हुआ है। प्रिंस जी कहते हैं कि पंद्रह से सत्रह हज़ार की रेंज में कोई अच्छा सा अच्छा सा फ़ोन बताए। आप सैमसंग एम थर्टी फाइव फ़ोन ले सकते हो, अच्छा फ़ोन है, अच्छे रिव्यूज़ आते हैं उसके। बोलू जी कहते हैं कि दो महीने से रिचार्ज खत्म हो गया है, फिर भी आज अचानक से तीन दिन का रिचार्ज मिला है, इंटरनेट चल रहा है, इनकमिंग चल रहा है, ऐसा क्यों? हो सकता है आपको कुछ मतलब अब कंपनी की ओर से ऑफर ऑफर दिया गया हो, या फिर रिचार्ज के लिए आपको मतलब मोटिवेट करने के लिए, है ना, कि रिचार्ज करने पर क्या क्या फीचर्स <laughs> मिलते हैं। शायद दो महीने में आप भूल गए हो, ऐसा कंपनी ने सोचा हो <laughs> और आपको तीन दिन का ऑफर किया उन लोगों ने। यूज़ करिए, बाकी यहाँ रिचार्ज करना ज़रूरी है, छोटे से छोटा भी हो रिचार्ज, लेकिन ज़रूर कराइए। अंकित जी कहते हैं कि अपने सैमसंग के फ़ोन में अपडेट आ, कौन सी आने वाली है पता कैसे करें? गूगल पे आप सर्च कर सकते हो अपने फ़ोन की स्पेसिफिकेशन और अपडेट डिटेल, आपको सारी डिटेल मिल जाएगी कितने अपडेट आने वाले थे और कितने में सिक्योरिटी अपडेट कितने टाइम तक आने वाले थे, ये आपको आपके आ, मतलब फ़ोन के बारे में गूगल पे जानकारी मिल जाएगी, आप सर्च करके पता कर सकते हैं। हर्षल प्रजापति जी आ, कहते हैं कि क्या सैमसंग के फ़ोन में पर्सनल डिक्शनरी का ऑप्शन आता है? देखिए कीबोर्ड में तो डिक्शनरी का ऑप्शन नहीं है सैमसंग के, लेकिन आप जीबोर्ड यूज़ करते हो तो वहाँ पर डिक्शनरी का ऑप्शन आ जाता है। सैमसंग कीबोर्ड में डिक्शनरी का ऑप्शन नहीं है। गौरव जी कहते हैं कि माइक्रोसॉफ्ट 365 में को पायलट का ऑप्शन नहीं मिल रहा है, आप अपडेट करिए, ऊपर टैब ही आपको मिल जाता है को पायलट का, आप यूज़ कर सकते हैं उसको। ज्योति जी कहते हैं कि iPhone 16 में कौन सी नई वॉइसेस आई है? फिलहाल तो नहीं कोई वॉइसेस, iPhone वॉइस और में क्या नया आया है वो हमने वीडियो बना चुके हैं हमारे चैनल पे, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। सकीना जी कहते हैं कि Google TalkBack 15 का अपडेट आता है, डिस्क्राइब इमेज में जाने पर डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है, क्या हमें डाउनलोड करना चाहिए? आज बिल्कुल डाउनलोड करना चाहिए, उसको डाउनलोड करके आप डिटेल डिस्क्रिप्शन ले सकते हो Google TalkBack की मदद से। मंत्र जी कहते हैं कि लुई वॉइस असिस्टेंट में वोकलाइजर क्यों नहीं चल रहा? देखिए उसमें डिफ़ॉल्ट गूगल का वॉइस इन लोगों ने सेट करके रखा है, आप उसको यूज़ कर सकते हैं और अच्छा असिस्टेंट है, कुछ लिमिटेड एप्लीकेशंस के साथ आप उसको यूज़ कर सकते हो। सोहन जी कहते हैं कि एचपी का laptop बताए तीस हज़ार से पचास हज़ार की रेंज रेंज में, H P fifteen S five thousand seven T U वाला laptop आप ले सकते हो, अच्छा laptop है ये। प्रसन्नजीत जी कहते हैं कि चैट जीपीटी से टेक्स्ट रीड नहीं कर पा रहे हैं, कोई सोल्यूशन बताए। इसकी वेबसाइट पे आप जाके यूज़ करिए इसको, फिलहाल तो Android एप्लीकेशन एक्सेसिबल नहीं है, रिपोर्ट कर सकते हैं, बाकी यूज़ करना है तो वेबसाइट से यूज़ कर सकते हो। बाकी चैट जीपीटी को कई सारी जगह से आप यूज़ कर सकते हो, जैसे ऊपर ऊपर को पायलट में बताया है ना, उसको वहाँ से भी आप यूज़ कर सकते हो। नरेंद्र जी कहते हैं कि सैमसंग और रेडमी में कौन सा फ़ोन रिकमेंड करेंगे आप पंद्रह से सत्रह हज़ार की रेंज में? देखिए रेडमी की फ़ोन अभी फ़िलहाल तो नया उस रेंज में नहीं मिल रहा है, लेकिन हाँ एम थर्टी फाइव सैमसंग का आप वो फ़ोन ले सकते हो। रेडमी में हालांकि फीचर्स ज़्यादा मिलते हैं लेकिन फ़िलहाल अवेलेबल नहीं है, तो इसलिए आप सैमसंग एम थर्टी फाइव वाला फ़ोन आप अपने लिए बाय कर सकते हो। निशांत जी कहते हैं कि लुई वॉइस असिस्टेंट को डिफ़ॉल्ट होम असिस्टेंट कैसे बनाए? सेटिंग में जाके आप होम असिस्टेंट ऐप सर्च करिए, आपको मिल जाएगा। इस पर डिटेल वीडियो भी बनाई हुई हमने, आप उसमें जो है सेट कर सकते हो अपने होम असिस्टेंट ऐप को, आप सेट करके जो है लुई वॉइस असिस्टेंट को होम डिफ़ॉल्ट होम असिस्टेंट की तरह यूज़ कर सकते हो। हेडिया जी कहते हैं कि लेनोवो के laptop में इंटरनेट अवेलेबल है मेरे पास, लेकिन फिर भी वहाँ पर वाईफाई नेटवर्क नॉट अवेलेबल बता रहा है, तो ऐसा क्या समस्या? देखिए आप ना अपने इंटरनेट सेटिंग को रीसेट करके देखिए या तो फिर ड्राइवर को अपडेट करके देखिए, तो आपका ये प्रॉब्लम जो है सॉर्ट आउट हो जाएगा। राजू जी कहते हैं कि वन प्लस में ग्रीन लाइन की समस्या क्या है और अभी के टाइम में हमें वन प्लस के फ़ोन लेने चाहिए नहीं? देखिए अगर अगर आपको वन प्लस के फीचर्स यूज़ करने तो आप ले सकते हो। ग्रीन लाइन जो है स्क्रीन के बीचों बीच जो है ग्रीन लाइन सी आ जाती है डिस्प्ले में, है ना, उसमें फ़ोन चलाने में कोई समस्या नहीं होती, बात जो विजुअल चीज़ें हैं, जो देखने वाले लोग हैं उनको आ, सारी समस्या होती है, ग्रीन लाइन आ जाती है। और कुछ मदरबोर्ड के इशू है तो मदरबोर्ड के इश्यूज तो सभी के साथ होंगे। तो आप फ़ोन के रिव्यूज़ देखकर आप अगर फ़ोन लेना चाहते हो तो फ़ोन के रिव्यूज़ देखकर आप रिव्यूज़ ले सकते, मतलब फ़ोन ले सकते हैं। मनोज खन्ना जी कहते हैं कि इनविजन एआई में पीडीएफ रीड करते समय text to speech not supported ऐसा आ जाता है। देखिए कैसा होता है ना, आपका पीडीएफ अगर मल्टीपल लैंग्वेज में है और उस लैंग्वेज का अगर आपने TTS सेट या डाउनलोड नहीं कर रखा है आपके फ़ोन में तो ये समस्या होती है। आपने Google TTS डिफ़ॉल्ट में सेट कर रखा है तो ये चेक कीजिए कि Google TTS के मल्टीपल लैंग्वेजेस डाउनलोड हो, जिस लैंग्वेजेस में आप पीडीएफ पढ़ रहे हो। अगर उस पीडीएफ में कोई ऐसी लैंग्वेज आ जाए जिसका TTS उसमें सेट नहीं है तो ये इस तरह से बता देता है। तो आप auto TTS को सेट कर लो और auto TTS के लिए सारी वॉइसेस आप अवेलेबल करवा दो, ये समस्या आपके साथ नहीं होगी। संदीप गोयल जी कहते हैं कि रेडमी 10 में वॉइस असिस्टेंट काम कर सकता है या नहीं और मुझे TalkBack का नया अपडेट मिलेगा या नहीं। TalkBack का नया अपडेट तो डेफिनेटली आपको मिलेगा और वॉइस असिस्टेंट सैमसंग का पुराना वाला शायद आप कहना चाह रहे हो तो ये तो बंद हो गया, आउटडेटेड हो गया, उसको यूज़ करके कोई मतलब नहीं है। वो चले या ना चले वो तो बात की बात है, लेकिन उसको यूज़ करने के ही कोई मतलब नहीं है। आ, समी आ, समीर जी कहते हैं कि Google TTS ज़्यादा बेहतर है या auto TTS ज़्यादा बेहतर है। दोनों का काम अलग अलग है, दोनों का मतलब कॉन्सेप्ट ही अलग अलग है। auto TTS जो होता है वो तीन चार टेक्स्ट टू स्पीच को एक साथ चलाने का काम करता है और Google TTS अपने आप में ही बहुत सारी वॉइसेस आपको देता है, ऑफर करता है और ऑटो लैंग्वेज स्विचिंग का भी वो काम करता है। तो अगर आप सिर्फ Google TTS use कर रहे हो सिर्फ और सिर्फ, तो auto TTS खरीदने का कोई मतलब नहीं बनता। लेकिन आप Google TTS के साथ और अदर वॉइसेस भी आपने यूज़ कर रखे हैं टेक्स्ट टू स्पीच, जैसे वोकलाइजर TTS, एकापेला TTS, तो आपको auto TTS आपको लेना ज़रूरी है। तरुण यादव जी कहते हैं कि हम किसी वीडियो में लाइक करते हैं तो लाइक अनाउंस नहीं करता, लेकिन लाइक काउंट बढ़ जाता है और डिसलाइक क्यों नहीं दिखाई देता। देखिए यूट्यूब की एक्सेसिबिलिटी का इशू है ये, लाइक लाइक काउंट तो बढ़ जाता है लाइक करने पर। अभी तक अगर आपने इस वीडियो में लाइक नहीं किया तो कर देना, तो लाइक काउंट तो बढ़ जाता है लेकिन वहाँ पर जो है अनाउंस नहीं करता। और डिसलाइक की जहाँ तक बात है तो जो हमारे क्रिएटर है सारे, उनको उनका मोटिवेशन मतलब उनको मोटिवेशन मिलता रहे, है ना, उनका मॉरल डाउन ना हो, इसलिए वो डिसलाइक वाला बटन जो है वहाँ पर विजिबल नहीं है। लेकिन हाँ, जो क्रिएटर है उनको पता चल ही जाता है कि कितने डिसलाइक हुए हैं, कितने परसेंट डिसलाइक हुआ है। राहुल जी कहते हैं कि मुझे रेडमी नोट 12 का स्पेसिफिकेशन चाहिए। सिंपल है, गूगल जेमिनाई से पूछ लो Redmi Note 12 Pro specification, है ना, तो आपको डिटेल स्पेसिफिकेशन मिल जाएंगे। लेकिन हाँ, अगर आप ये फ़ोन अभी लेने के लिए सोच रहे हो तो कोई मतलब नहीं बनता। हाँ, अगर पहले से है तो डिटेल स्पेसिफिकेशन आप जान सकते हो। बाकी एप्लीकेशन भी आती है, अगर आपके पास फ़ोन है तो ऐसी एप्लीकेशन भी आती है जिससे आप फ़ोन का इंटरनल और सारा जो स्पेसिफिकेशन है वो उस एप्लीकेशन से ले सकते हो। मो एम डी इद्रिश जी कहते हैं कि हम किसी से बात कर रहे हैं फ़ोन पर तो TalkBack उस समय पर काम नहीं कर रहा है। वॉल्यूम बटन को प्रेस कीजिए आप, वॉल्यूम अप को, और स्क्रीन पर फिंगर रख के आवाज़ को बढ़ाइए, TalkBack काम करता है। फ़ोन को थोड़ा सा दूर रखिए स्पीकर ऑन करके, तो आप जो है TalkBack को अच्छे से काम कर सकते हो। आप अपने फ़ोन को कान पे लगा के अगर आप TalkBack को चलाना चाहोगे तो थोड़ा सा डिफिकल्ट है, प्रॉक्सिमिटी सेंसर काम करने नहीं देगा। तो आप TalkBack सेटिंग में से प्रॉक्सिमिटी सेंसर का ऑप्शन आप बंद करके रखिए तो तो भी आप जो है बड़े अच्छे से उसको यूज़ कर पाओगे। शुभम जी कहते हैं कि इंशर्ट एप्लीकेशन हमारे लिए एक्सेसिबल है या नहीं। देखिए वीडियो एडिटिंग की जहाँ तक बात है तो स्मार्ट वीडियो एडिटर हम कई बार रिकमेंड करते हैं, स्मार्ट वीडियो एडिटर आप यूज़ करिए एड्स के साथ, अगर ऐड नहीं चाहिए तो परचेस कर सकते हो उसको। अच्छा एप्लीकेशन है, एक्सेसिबल भी है। और इंशर्ट की जहाँ तक बात है तो जो है आप पार्शियली एक्सेसिबल आप उसको कह सकते हो, यूज़ कर सकते हो। अगर आप एडवांस यूज़र हो तो आप उसको यूज़ कर सकते हो, लेकिन एक्सेसिबल नहीं कहा जा सकता उसको। जशनप्रीत जी कहते हैं कि फोर जी नेटवर्क को फाइव जी में कन्वर्ट करके कैसे यूज़ करें। अगर आपका फ़ोन ही फोर जी है तो आप कुछ नहीं कर सकते। हाँ फाइव जी फ़ोन है, फोर जी नेटवर्क आ रहा है तो भी आप कुछ नहीं कर सकते, है ना। उससे अच्छा आप अपने फ़ोन में मतलब फाइव जी नेटवर्क का जो सेटिंग है उसको करके रखिए। अगर फाइव जी नेटवर्क अवेलेबल होगा तो आप उसको यूज़ कर पाओगे। बाकी फोर जी नेटवर्क को फाइव जी आप कैसे कन्वर्ट कर सकते थे? अगर ऐसे हो जाता तो फिर इन लोगों को मतलब सारे अपने जो टावर्स वगैरह है वो चेंज करके उसमें सारी चीज़ें चेंज नहीं करनी पड़ती। लोग अपने फ़ोन से ही कन्वर्ट कर करके फोर जी को फाइव जी में यूज़ कर ले, फाइव जी का सिक्स जी में ही चले जाते, तो ये पॉसिबल नहीं है। सूरज कुमार जी कहते हैं कि क्रोम ब्राउज़र को यूज़ करते समय टेक्स्ट टू स्पीच काम नहीं कर रहा, Google TTS lag कर रहा है और एक्सेसिबल भी नहीं है। देखिए एक्सेसिबल तो है, इंग्लिश इंडिया का वॉइस यूज़ करिए, क्रोम और टेक्स्ट टू स्पीच दोनों को अप टू डेट रखिए। समस्या तो फिलहाल तो नहीं हो रही है, बहुत अच्छे से काम कर रहा है। हमने थोड़े दिन पहले वीडियो भी बनाया था। यूज़र कहते हैं कि गूगल कीबोर्ड में, जीबोर्ड में स्पेशल बटन्स जो होते हैं, voice input, enter, next language, ये बटन्स जो है एक्सप्लोर बटन से डबल टैप पर काम नहीं कर रहे। ऐसा नहीं है, आप जी बोर्ड को डेटा क्लियर करिए, फिर से सेटअप करिए और जो है आप एक्सप्लोर बटन से बड़े ही अच्छे से आप इनको डबल टैप में यूज़ कर सकते हो। और TalkBack की सेटिंग अगर आपने कर रखी है तो हाँ, बाकी आपका फ़ोन अगर पुराना हो तो फिर कुछ नहीं कह सकते उसके बारे में। आनंद जी कहते हैं कि WhatsApp स्पीड अपने आप बढ़ जाती है। अगर आपका बेटा वर्जन है तो ये समस्या होती है कई कई बार WhatsApp में, हाँ, लेकिन ऑफिशियल वर्जन है तो आप ये चेक कीजिए कि आपका जो जो बटन है वो कहीं आपसे गलती से प्रेस तो नहीं हो रहा है। बाकी अगर आपका बेटा वर्जन है तो उसका कुछ नहीं कर सकते। वैसे हमारा फ़ोन आ गया, चलिए इसको इग्नोर करते हैं। विजय जी कहते हैं कि क्या हमें auto TTS purchase करना चाहिए या नहीं? देखिए auto TTS purchase बिल्कुल करना चाहिए अगर आप अलग अलग टेक्स्ट टू स्पीच यूज़ कर रहे हैं तो तो आपको auto TTS बिल्कुल परचेस करना चाहिए। लेकिन हाँ, अगर आप सिर्फ Google TTS का यूज़ कर रहे हो तो कोई इसकी आवश्यकता नहीं है auto TTS purchase करने के। नागेंद्र जी कहते हैं कि कोई ऐसा वीडियो एडिटर बताए जिससे हम वीडियो में इमेज लगा पाए लेकिन टाइम ड्यूरेशन उसमें ना हो। देखिए कैसा है ना कि अगर आप आ, मतलब आपने एक लिखा है कि बारह सेकंड की मतलब पाँच मिनट की वीडियो है, बारह सेकंड से तेईस बीस सेकंड तक आपको दिखाना है और तेईस सेकंड से अट्ठाईस सेकंड तक इमेज दिखानी है, तो ये जो है TalkBack के साथ पॉसिबल नहीं है, है ना। हाँ, काइन मास्टर से ये ज़रूर आप कर सकते हो, इसके लिए आप किसी की हेल्प ले सकते हो उस पर्टिकुलर टास्क के लिए, है ना। काइन मास्टर से आप ये कर सकते हो, बारह सेकंड से बीस सेकंड तक आप किसी इमेज को दिखा रहे हो पाँच मिनट की वीडियो में, और तेईस सेकंड से अट्ठाईस सेकंड तक आप किसी इमेज को दिखा रहे हो पर्टिकुलर वीडियो में, तो ये आप काइन मास्टर से कर सकते हो। बाकी अदर एप्लीकेशन से TalkBack के साथ ये पॉसिबल नहीं, काइन मास्टर से भी TalkBack के साथ पॉसिबल नहीं है, लेकिन हाँ किसी से हेल्प लेके आप ये ज़रूर कर सकते हो।
तो दोस्तों ये थे आज के कुछ सवाल। उम्मीद करते हैं आप लोगों को सवाल समझ में आए होंगे, जवाब भी समझ में आ गए होंगे। तो आप लोग ज़रूर इस वीडियो को सभी के साथ शेयर करोगे। चैनल पे नए हो आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। और वॉइस थोड़ी सी ख़राब थी इसके लिए क्षमा चाहते हैं। और हाँ, एक और चीज़ वीडियो में आप लोगों से कहनी थी कि इस वीडियो में बहुत सारी वीडियोस की रिकमेंडेशन आई। किसी ने कहा iPhone 16 पर वीडियो बनाओ, किसी ने कहा उस पर उसके बारे में डिटेल में जानकारी बताओ, है ना, iPhone 16 का रिव्यू करो, कलर कौन कौन से है ये बताओ। मतलब जो बड़े क्रिएटर होते हैं ना उनके पास ये सारी चीज़ आ जाती है, है ना। बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि नए नए फ़ोन्स के रिव्यूज़ करो, तो आ, हमारे लिए जी ये जो ये सारी चीज़ें हैं ये पॉसिबल नहीं हो पाती, है ना। हम यूट्यूब से अर्निंग नहीं करते, है ना, या फिर यूट्यूब से पैसा नहीं कमाते, या फिर किसी ब्रांड से हम लोग पैसे नहीं लेते, है ना। हम अपने इंडिविजुअल बेस पर ये सारी चीज़ें करते हैं। तो नए नए फ़ोन लेकर आना और फिर उसके रिव्यू करना फ़िलहाल के समय में हमारे लिए पॉसिबल नहीं है। हाँ, लेकिन आप लोग अगर सपोर्ट करोगे तो आने वाले समय में डेफिनेटली हम कोशिश करेंगे। और हाँ, एक और चीज़, जिन लोगों के पास नए नए स्मार्टफोन्स आ रहे हैं, यानी कि जिन लोगों के पास iPhone 16 है या फिर जो लोग वो नई नई स्मार्ट वॉच ले रहे हैं जो कि TalkBack के साथ सपोर्टेड है, और वो लोग चाहते हैं कि वो लोग भी हमारे चैनल पे आके रिव्यूज़ दें, तो वो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। Tech assistant for blind at the rate Gmail dot com पर हमें मेल करें और हमसे कांटेक्ट करिए। तो डेफिनेटली आपको हम लोग हमारे चैनल पर लेकर आएंगे, रिव्यूज़ लेंगे आपसे सारी चीज़ों के बारे में। तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। फिर वो iPhone यूज़र हो या नया Android यूज़र हो, जो भी अगर आप अपने रिव्यूज़, अपने फीडबैक्स अगर यूज़र्स तक पहुंचाना चाहते हो तो इसके लिए जो है आप tech assistant for blind at the rate Gmail dot com पर आप मेल करिए, अपने बारे में बताइए, आपसे कांटेक्ट हम लोग कर लेंगे। और फिर आप हम जो है अपने बारे में जो है आप, आप जो भी अपने डिवाइस के बारे में बताना चाहते हैं वो आप बता सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं आप लोग ज़रूर इस वीडियो को शेयर करोगे। टेलीग्राम WhatsApp ग्रुप में जुड़ने के लिए अबाउट पेज में विजिट करें, tech assistant blind dot com पर विजिट जरूर कर लेना। मैं था जीतू राज, मिलूंगा किसी और इंटरेस्टिंग से वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।